मध्यपरदेश में नदी में आए उफान ने कहर मचा रखा है, लगातार बारिश की वज़े से मध्यपरदेश में हर तरफ बाड की स्थिती बनी हुई है, तो वही धार जिले के अमझेरा में भारी बारिश की वज़े से तलाप का पानी ओवर फ्लो होकर पुलिया के उपर 5 बह रहा है तब ही एक यात्री बस पूलिया से गुजर रही थी तेज बहाव के कंड वह बीच में ही फस गई करीब एक घंटे तक बस फसी रही शेत्री विधायक प्रताप ग्रेवाल भी मोके पर पहुँचे अमजेरा थाना प्रभारी भी अपनी टींग के साथ मोके पर से दस यात्री को सुरक्षित निकाला गया करीब दस पैसेंजरों को नगर वासियों ने रसी की मदद से लोगों को जदो जहाद कर निकाला गया समय रहते यात्री को सुरक्षित निकाला गया वरना बड़ा हाथसा हो सकता था पिछले चार दिनों से लगातार बारिश की व से एक यूवक का पैरफिसल गया और वह पानी के तेज बहाव में बह गया गोता खोर की मदद से यूवक को खोजा जा रहा है मगल यूवक का कोई पता नहीं चला तो वही प्रशासन का कोई भी नुमाइंदे लंबे समय तक घटना स्तल पर नहीं पोँचे जिससे ग्रामिनो में भी अक्रोश देखा गया है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं